वंदे भारत एक्स्प्रेस भारत की पहली एंजन रहित सेमी हाइ स्पीड ट्रेन प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के न्यू इंडिया के विजन को साकार कर रही है 97 करोड की लागत और 160 किलोमीटर प्रति घंटे की गती से दोड़ने में सक्षम और अधिक्तम 180 किलोमीटर प्रति घंटे की गती तक चलने वाली ये ट्रेन बनी है चैन्नाई की इंटीग्रल कोच फाक्टरी आईसी एफ में सिर्फ 18 महीनों में जिसमें हैं कमफर्टबल सीट से लेकर GPS पैसेंजर इंफरमेशन सिस्टम CCTV कैमराज और एमरजनसी में ड्राइवर से बात करने के लिए Talkback Facility साथ ही Executive Class Coaches को खास बनाती है इसमें लगी 180 डिग्री तक घुमने वाली Reclining Chairs Mobile Charging Points, Diffused Lighting और Reading Lights आराम के साथ साथ सुरक्षा भी जरूरी है तभी तो इस ट्रेन में लगे हैं Automated Sliding Doors और Automatic Stairs जो केवल ट्रेन के रुखने पर ही खुलते हैं इस ट्रेन की सबसे खास बात तो ये है कि जहाँ बाकी रेल गारियां दिल्ली से 12 असी पहुँचाती हैं 13 से 15 घंटों में वहीं वंदे भारत एक्स्प्रेस सिर्फ 8 घंटे में पहुँचाएगी ये सारी बातें बनाती हैं इसे एक Advanced Train वैसे जानते हैं ये ट्रेन बनी है भारत में Make in India के तहट जब अत्याधुनिक तक्नीक से बनी ऐसी कई ट्रेने तेज रफ्तार से भारत में विकास की पटरियों पर दोड़ेंगी तो हम कितनी तेजी से New India की ओर बढ़ेंगे वंदे भारत एक्स्प्रेस भारत की पहली इंजन रहित सेमी हाई स्पीड ट्रेन जिसे आज प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कर रहे हैं देश को समर्पित